पिछली वीडियोस में तुमने वनस्पति के अंगों के बारे में, जैसे कि जड़ें, तना और पत्तियों के बारे में सीखा। आज मैं तुम्हें फूल और फल के बारे में बताने वाला हूं। मटर या फिर सेम या फिर टमाटर के बीज एक घड़े में अथवा तुम्हारे बगीचे में बो लेना। उन्हें अंकुरित होने दो और वनस्पति के रूप में बढ़ने दो। तुम्हारे निरीक्षण की दर्ज करो जो इन वनस्पतियों की वृद्धि के बारे में है। इन वनस्पतियों को फूल और फल कब आते हैं? जब बीज अंकुरित होता है और एक छोटी सी वनस्पति को जन्म देता है, तब शुरुआत में केवल जड़ें और तना बढ़ते हैं। जड़ें जमीन के भीतर बढ़ती हैं और फैलती हैं। तना शाखाएं और पत्तियां उत्पन्न करता है और कुछ समय बाद हमें वनस्पति पर फूल खिलते हुए दिखाई देते हैं। प्रजनन कार्य के लिए वनस्पतियां फूलों को जन्म देती है। बाद में ये फूल फल और बीजों को जन्म देते हैं। जब बीज बोए जाते हैं तब हमें नई वनस्पतियां मिलती हैं। फूल वनस्पति के प्रजनन इंद्रिय होते हैं। तुम्हारे आसपास के अलग-अलग फूल जैसे कि मोगरा, गेंदा, गुड़हल, कनेर, भंग, गुलाब, बोगनवेल जमा करो, उनके रंगों का निरीक्षण करो। क्या उन्हें सुगंध होती है? तुम देखोगे कि इन फूलों के विविध रंग होते हैं। कुछ फूलों में सुगंध होता है तो कुछ बिना सुगंध के होते हैं। तो अब गुड़हल के फूल का अध्ययन करेंगे। मैंने जानबूझकर ये वनस्पति चुनी है क्योंकि इसके फूल आकार में बड़े होते हैं और उनमें सभी अंग मौजूद होते हैं। छात्रों, हम गुड़हल के फूल को पूर्ण इसलिए कहते हैं क्योंकि उसमें चारों अंग मौजूद है। गुड़हल के फूल को एक डंठल होता है। कुछ फूल जैसे कि रजनीगंधा को डंठल नहीं होता है। डंठल का दूसरा सिरा तने से जुड़ा होता है। डंठल का ऊपरी हिस्सा जहां फूल उगता है सामान्य रूप से चौड़ा और फूला हुआ होता है। इसे पुष्पाधार कहते हैं। फूल की पंखुड़ियां और अन्य भाग इस पुष्पाधार पर स्थित होते हैं। गुड़हल के फूल में निदलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जायांग सब होते हैं। निदलपुंज ये फूल का सबसे बाहरी अंग है। क्या तुमने फूल की कली का निरीक्षण किया है? कली की अवस्था में पंखुड़ियां हरे रंग के पत्ते जैसे अंग से ढकी होती है। फूल के हरे रंग का यह मंडल निदलपुंज कहलाता है। कली की अवस्था के फूल का यह रक्षण करता है। निदलपुंज के अंदर पंखुड़ियां होती हैं, इसे दलपुंज कहते हैं। सामान्यतः पंखुड़ियां विशाल और रंगीन होती है। कई बार हम देखते हैं कि मधुमक्खियां फूलों से मधु लेने के लिए आती है।
रंगीन पंखुड़ियां मक्खियों को फूलों की ओर आकर्षित करती हैं। पंखुड़ियों के अंदरूनी भाग में पुमंग होता है। ये फूल का पुल्लिंगी प्रजनन इंद्रिय है। ये पुंकेसर का बना होता है। इसके परागकोश तथा पुतंतु नामक दो भाग है। फूल का सबसे अंदरूनी भाग जायांग के नाम से जाना जाता है। ये फूल का स्त्रीलिंगी प्रजनन इंद्रिय है। ये स्त्री केसराग्र, वर्तिका और बीजांड कोश का बना होता है। पुमंग और जायांग प्रजनन के लिए विशेष कोशिकाएं उत्पन्न करते हैं। छात्रों, तुमने वीडियो में फूल विच्छेदन देखा। तुम फूल का अध्ययन करने के लिए इसे घर में भी कर सकते हो। अब तुम्हारे मन में एक प्रश्न उत्पन्न हुआ होगा, फूल बीज और फल को कैसे जन्म देते हैं? मैं तुम्हारे लिए इसे आसान बनाने का प्रयास करता हूं। पुमंग पक जाने पर परागकोश में परागकण तैयार करता है। जायांग पक जाने पर बीजांड में बीजाणु तैयार करता है। बीजाणु अंडाशय में होते हैं। परागकण वर्तिकाग्र पर गिरते हैं। इसके कारण बीजांड का निषेचन होकर उसका रूपांतरण बीज में तथा बीज कोश का रूपांतरण फल में होता है। गुड़हल, गुलाब, कमल जैसे फूल बहुत है और एक एक करके ही उत्पन्न होते हैं, किंतु यदि फूल आकार में छोटे हैं तो वो गुच्छे में पैदा होते हैं, जैसे कि मोगरा, तुलसी, गुलमोहर, शंखासूर इत्यादि। मैंने पहले ही बताया कि फूलों से फल बनते हैं। मुझे बताओ कि सामान्यतः खाए जाने वाले फल कौन से हैं? आम, सेब, चीकू, अमरूद, अंगूर इत्यादि। हम टमाटर, बैंगन, भिंडी, नारियल ये सब खाने में इस्तेमाल करते हैं। हम उन्हें सब्जियां मानकर खाते हैं, किंतु वनस्पति के लिए वो उनके फल होते हैं। अब मुझे बताओ, जब हम आम, सेब, टमाटर खाते हैं तब उनके बीज कहाँ मौजूद होते हैं? बीज फल के भीतर मौजूद होते हैं। तो हमसे खाए जाने वाले फलों में सामान्यतः बीज फलों के अंदर होते हैं। इन सब फलों के रंग, गंध, स्वाद अलग-अलग होते हैं। खाने के अंग भी विविध होते हैं। उदाहरण के लिए हम टमाटर उसके छिलके और बीजों के साथ खाते हैं, जबकि हम आम का छिलका निकालकर केवल पल्प खाते हैं और छिलका व बीजों को फेंक देते हैं। थोड़े मटर, मूंगफली, मकई और ज्वार के बीजों को रात भर पानी में भिगोकर रखो। दूसरे दिन उनका छिलका निकालने का प्रयास करो। तुम मटर और मूंगफली के छिलके आसानी से निकाल सकते हो, किंतु मकई और ज्वार के छिलके नहीं निकाल सकते।
छिलके निकालने के बाद मूंगफली और मटर के बीजों को चुटकी में पकड़कर दबाओ। किन बीजों के समान भाग होते हैं वो देखो, इन्हें बीजपत्री कहते हैं। जिन बीजों के दो समान भाग होते हैं उन्हें द्विबीजपत्री बीज कहा जाता है। अब भीगी मकई के बीजों को दबाओ, तुम्हें दो भाग नहीं मिलेंगे, वो एक ही होगा। इन बीजों में केवल एक बीजपत्री है और इसलिए उन्हें एक बीजपत्री कहा जाता है। ये बीज अंकुरित होने पर मूलांकुर और प्रांकुर उत्पन्न करते हैं, इसलिए बीजपत्री, प्रांकुर, मूलांकुर ये सब बीज के अंग हैं। बीज अंकुरित होकर नई वनस्पतियों को जन्म देते हैं। सारांश, आज तुमने इस वीडियो के माध्यम से फूल, फल और बीज के बारे में सीखा। फूलों की निर्मित प्रजनन के लिए होती है। फूलों के अंग डंठल, निदलपुंज, दलपुंज, पुमंग, जायांग। फल और बीज का विकास फूल से होता है। दो प्रकार के बीज, एक बीजपत्री, द्विबीजपत्री। चुनौती, कुछ सामान्य वनस्पतियों के बीज बोकर उनकी अंकुरण प्रक्रिया को ध्यान से देखो। इन वनस्पतियों को बढ़ने दो, उन पर फूल खिलने दो। अब इन वनस्पतियों की जड़ें, तना, पत्तियां और फूलों का अध्ययन करो।